हेलो तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप लोगों को पता है, जब जब कहीं ना कहीं नियोजित शिक्षकों की सक्षमता वन की पोस्टिंग की फाइनल बात आई है, तब तब कोई ना कोई अड़चन बिहार सरकार ने लगाया है, जिसके चलते नियोजित शिक्षक अब आर पार के मूड में है, एक बार फिर प्रोटेस्ट करने के लिए तैयार हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक इन्फॉर्मेशन आ रखा है, पहले सॉफ्टवेयर बनेगा फिर होगी ट्रांसफर पोस्टिंग। तो कहीं ना कहीं इससे काफ़ी ज़्यादा आक्रोशित है नियोजित शिक्षक और प्रोटेस्ट जल्द ही करने वाले हैं। दस विकल्प में नहीं मांगे जाएंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सक्षमता पास शिक्षक चाहें तो दे सकेंगे विकल्प। कहने का मतलब ये है इसमें कि कोई ज़रूरी नहीं है कि 10 ऑप्शन देना ही पड़े, कम भी दे सकते हैं और 10 ऑप्शन भी दे सकते हैं। तो आप लोगों को मैं बता दूं, जैसा कि ये इन्फॉर्मेशन पिछले 2-3 दिनों से मिल रहा था कि बहुत ही जल्द आवेदन प्रक्रिया शुरू होगा, जिनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग होने वाला है उन वो आवेदन कर सकेंगे और नवंबर महीने के शुरुआत से या मध्य से पोस्टिंग प्रक्रिया शुरू होगा। बट अब नया अड़चन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आ रहा है, तो नियोजित शिक्षक इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा आक्रोशित है। अगर बात किया जाए सक्षमता टू के कब तक नतीजे आ सकते हैं, तो उसके नतीजे लगभग तैयार हैं और उम्मीद लगाया जा रहा है कि इस महीने के अंत से पहले पहले कभी भी अब जारी किया जा सकता है। अगर बात किया जाए कि टी आर ई थ्री के रिजल्ट कब तक आएंगे, तो उसके रिजल्ट का भी आदेश जारी हो चुका है, कभी भी जारी किया जा सकता है। तो इन सभी से जुड़ी कोई नई इन्फॉर्मेशन आएगा तो डेफिनेटली आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक ही नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।